आटा गुन दिया तुने मैं नहीं गुन सकती आटा हाथों में अलर्जी है मेरे इसी कैसी ऐलर्जी डाक्टर ने खाने ठूसने को मना नहीं किया चल आटा गुन के दे मुझे उफ बें नहीं गुन रही आटा खामाखा मेरे हाथों पे फोड़े निकलेंगे इंशालब फोड़े तो तेरे मूँ पे निकलेंगे वो में कहने आई थी के हमारी फैमली के लिए रोटी मत मंगवाना असल में मलीर वाले फुपा आईसी उ में है न तो हम सब नहीं जा रहे हैं उनकी तरफ तो भाबी फुपा आईसी उ में ये कोई इतनी खुशी की ख़बर तो नहीं है जो आप इतनी खुश्दिली से सुना रही हैं को मजाया या तफरीगी ख़बर है क्या अल्ला ओ वो मैं आजकल बड़े नफसियाती किसम के ड्रामे देख रही हूँ न तो मिजाज में कुछ उलजाओ आगया मेरे ए निगध ये नया जोड़ा है न अरे अरे क्या कह रही हैं आप 36 दफ़ा तो पहन चुकी हूँ आजे वो बात अलग है कि साजड जब भी मुझे जोड़े में देखते हैं किसी और ही दुनिया की मखलूक लगती हो एदो तो किसी और दुनिया की मखलूक मगर मैं उस दुनिया की निशान जाए नहीं कर सकती वैसे भादी आपस की बाद है भाई बड़ा चुपता वर रंग है तो आई यह उम्रे हैं यह रंग पहनने की यह चूड़ियां नई लिए कब ली साजित ने दिलवाई होंगी इतना दयालू नहीं है आपका बेटा जो बाहर की खीमती चूड़िया लाके देगा हमें आई बिल्कुली कोई ठनी चवनी वाली लग रही है हलकी ए निगत क्या तेरे फुपा आई सीओ में आने वाले महमान कि खातेन मादाराद कोर में और बिडियानी से कर रही है जिदो बगार खाय निकल रही है वह हम बापसी पे मलीर केंट निकल जाएंगे ना अजरा निशाएद खाना वाना बनाया हो अम्मा जूट बोल रही है साजित भाई के साथ खाना खाने जा रही है कोई वो फुपा फुपा आई सीओ में जूटी पहले नंबर की जूट बोल बोल कर ना इसकी शकल पर ये नहूसत बर्सी है अल्ला बखशे हमारे अबमिया कहते थे कि आदमी के आमाल उसके चेहरे पर आ जाते हैं किसी का गदे का सा मूँ हो जाता है किसी का कुते का सा मूँ हो जाता है किसी का बंदर का सा हो जाता है और किसी का उस जैसा हो जाता है जिसका नाम लेने से ना नमाज में कुबूल नहीं होती है तो आपको इससे क्या है आप कौन सी नमाजें पढ़ती है शटा है यह लोग मुझे कहते थे कि यतीम लड़की है अपने बेटे का निकाह पढ़वा दो इससे हुआ क्या है